तो अब व्हाट इज़ वॉर, जंग का क्या मतलब होता है? कई सारे स्कॉलर्स ने जंग की डेफिनेशन दे रखी है, लेकिन सबसे फेमस डेफिनेशन दी गई है ओपेनहाइम द्वारा। वो कहते हैं कि war is a contention between two or more states, यानी जंग एक तरह के युद्ध है दो या दो से अधिक राज्यों के बीच में, थ्रू किसके माध्यम से? आर्म्ड फोर्स के माध्यम से, यानी मिलिट्री फोर्सेस के माध्यम से जो जंग होती है। और उस जंग का क्या पर्पस रहता है कि अपनी कंडीशंस को दूसरे कंट्री पे इम्पोज करना, यानी मनमानी तरीके से उनको अपनी तौर तरीके सिखाना, अब उनके ज़मीन कब्जा करना, उनकी वेल्थ कब्जा करना, ये ओपेनहाइम की डेफिनेशन है। वहीं स्टार्क क्या कहते हैं डेफिनेशन देते, कहते हैं war in war in its most generally understood sense was a contest, यानी विवाद। यानी वॉर का मतलब है कि दो या दो से अधिक देशों के बीच में जब मिलिट्री पर्सनल जंग करती है, क्या पर्पस होता है कि उसका एक कंटेस्ट होता है, दो लोग लड़ते हैं किसी मसले को लेके। तो अल्टीमेट पर्पस क्या होता है इस विवाद का कि एक कंट्री दूसरे कंट्री को हरा दे और अपनी जो भी कंडीशन है उसको इम्पोज करे अदर कंट्री पे। तो इंट्रोडक्शन में पहले देख लीजिए, जैसे कि जानते हैं कि हमारी देश सारी सभी देश आजकल ग्लोबलाइजेशन की ओर बढ़ रहे हैं। जिस तरह से ग्लोबलाइजेशन, बिजनेस, ट्रेड और हम लोग इतना मॉडर्नाइजेशन एक्वायर कर रहे हैं एक दूसरे के देशों से, उसी सबसे पॉसिबिलिटी है कि विवाद पैदा होंगे। और जब डिस्प्यूट होता है तो उसको दो तरीके से सॉल्व किया जाता है, पीसफुल तरीके से और एक कोर्सिव मीन से, यानी शांतिपूर्ण तरीके से और बलपूर्वक तरीके से। शांतिपूर्वक तरीके से सॉल्व करने के नेगोशिएशंस हैं, मीडिएशन है, बातचीत कर सकते हैं, जुडिशरी के पास जा सकते हैं। और कोर्सिव तरीके से यानी फोर्सपूर्वक रिटोरेशन से, एम्बार्गो से, ब्लॉकेड लगा के। और अगर इन दोनों तरीके से नहीं सॉल्व होता है कोई भी डिस्प्यूट, तो उसके बाद लास्ट ऑप्शन बचता है जंग का ऐलान कर देना। उसके बाद आखिरी में तो युद्ध तो करना ही है, और जो कंट्री जीतेगी वह अपनी कंडीशंस उस पर इम्पोज कर देगी, उनके वेल्थ को एक्वायर कर लेगी, उनकी जितनी भी वेल्थ है, प्रॉपर्टी है, सबको एक्वायर कर लेती है। तो अब इस डेफिनेशन और इस इंट्रोडक्शन से हमें क्या पता चल रहा कि क्या निकल के आया कि वॉर इज़ अ कंटेंशन और violence between the armed forces. दो देशों के सैनिकों के बीच में जब भी जंग होगा, दोनों लड़ेंगे आपस में, तो काफ़ी ज़्यादा वायलेंस होगा, एक तरह का हिंसापूर्वक जंग होती है ये। There should be two or more than the states, यानी अकेले एक कंट्री आप खुद से ही जंग नहीं कर सकती है, उसको जंग करने के लिए एक और देश चाहिए। तो जब दो कंट्री आपस में जंग करेंगी तब इसे वॉर बोलेंगे। Thirdly there is involvement of armed forces in war, यानी जब जंग का ऐलान होगा तो उसमें सैनिकों का इन्वॉल्वमेंट बहुत ज़रूरी है, क्योंकि सैनिक ही जंग करते हैं और सैनिक ही जंग जीतते हैं। नॉन कॉम्बटेंट यानी जो आर्म्ड फोर्सेस नहीं है, जो नॉन कॉम्बटेंट हैं, जैसे कि old age people, civilian, pregnant ladies, वो सब टारगेट नहीं किए जाएंगे जंग के अंदर, वॉर के अंदर इन सबको टारगेट नहीं किया जाता है। The main object behind the war is to overpower each other, ताकि मेन यानी मकसद क्या है जंग का, ताकि एक कंट्री अपने रूल्स दूसरे पे इम्पोज कर सके और उसके साथ ही साथ impose its rule on the other state.
एनिमस बेलिजेरेंडी मतलब क्या होता है? तो एनिमस बेलिजेरेंडी मतलब होता है intention of the parties. Whether war is going on between two states or not depends upon the intention of those states. यानी दो राज्य आपस में जंग कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, ये डिपेंड करता है उनके इंटेंशन पे। तो उनके इंटेंशन कैसे चेक होंगे? जब वह गन, वॉयलेंस, स्वॉर्ड यानी तलवार का इस्तेमाल करते हैं, चाकू का इस्तेमाल करते हैं, जब कहीं पे वॉर हो रही होती है तो खून की नदियाँ बहती हैं, तो इन माध्यम से हम लोग उनका एनिमस बेलिजेरेंडी चेक कर सकते हैं कि मतलब उनके इंटेंशन है जंग लड़ने के। When the states contest with each other then it can be said that they are at war when they have this intention. जब उन दोनों राज्यों के बीच में जब उनके इंटेंशन ऐसे होंगे कि हम अगले देश को हरा दें, अपनी कंडीशन उन इम्पोज करें और काफ़ी ज़्यादा ब्लडशेड हो, तब कहेंगे कि दो कंट्री जंग के मैदान में है या जंग के ऐलान में है। Effects of outbreak of war. अच्छा, जब जंग होती है तो उसमें कहो उसका आउटब्रेक क्या होता है, निकल के क्या आता है सॉल्यूशन आखिरी में। तो consular consular relations become restrained in case of outbreak of war. जो कॉन्सुलर रिलेशंस दो देशों के बीच में बने होते हैं वो ब्रेक हो जाते हैं, सस्पेंड हो जाते हैं। और जो उनके डिप्लोमेटिक रिलेशंस होते हैं, like diplomatic relations like consular relations, diplomatic relations also get ruptured, यानी उनके डिप्लोमेटिक रिलेशंस भी एक तरह से बिगड़ जाते हैं। और diplomatic agents go to their states when the war is declared, तो वह अपने राज्य में वापस चले आते हैं, अपने देश में वापस चले आते हैं जब ऐसे जंग का ऐलान होता है। Some jurist say that it break all the treaties. कुछ जूरिस्ट कहते हैं कि, कि जब जंग होती है तो ट्रीटीज़ का ब्रेक हो जाती है बिटवीन the contesting states, जो दो देश आपस में जंग कर रही होती है। लेकिन कुछ जूरिस्ट का ये भी कहना है कि जंग के दौरान भी ट्रीटीज़ ख़त्म नहीं होती है, वो टेम्प्रेरी सस्पेंड रहती है। एनिमी प्रॉपर्टी, यानी जो जंग जीतता है वह कंट्री, वह देश अगले कंट्री के एनिमी प्रॉपर्टी, उनकी प्रॉपर्टी को एक्वायर कर लेता है, उनकी वेल्थ को कॉन्फिस्केट कर लेता है, अपने कब्जे में रख लेता है, जितने भी प्रॉपर्टी अपोजिट पार्टी के होते हैं। ये लेक्चर था what is war पे और what are the effects of outbreak of war. अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को वाइडली शेयर करिए।